हेलो दोस्तों, welcome to our channel WheelsTuber. आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे after sales service क्यों इतना इंपॉर्टेंट है और क्यों आपको कोई भी कार खरीदने के पहले after sales service के बारे में भी सोचना चाहिए। मार्केट में बहुत सारे अच्छे अच्छे कार्स अवेलेबल है। आप जब भी कोई एक पर्टिकुलर बजट के कार खरीदने जाते हैं तो आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे हो जाते हैं और आप बहुत कंफ्यूज होते हैं। हमने बहुत सारे वीडियो में बहुत सारे फैक्टर्स के बारे में बात की है, लेकिन आज के वीडियो में स्पेसिफिकली एक फैक्टर के ऊपर बात करेंगे जो काफ़ी सारे लोग कार लेने के टाइम में अनदेखा कर देते हैं, वो है कार की after sales service. अभी कोई एक ब्रांड की कार की after sales service ऐसा नहीं है कि मुंबई में अच्छा है तो दूसरे कोई सिटी में अच्छा होगा या दूसरे कोई रूरल एरिया में अच्छा होगा। तो आप जब भी कोई कार लेते हैं पहले उस ब्रांड के after sales service के बारे में सोचिए। ऑन टॉप ऑफ that आप जो एरिया में रहते हैं, बिलोंग करते हैं, उस एरिया में पार्टिकुलरली उस ब्रांड के after sales service कैसा है उसके बारे में भी पता करिए, क्योंकि अगर after sales service अच्छा नहीं होगा तो आपके जो ओनरशिप एक्सपीरियंस है लॉन्ग टर्म में बहुत ही ख़राब हो सकती है और आप अपने आप को फ्रस्ट्रेटेड फील कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम लोग एक एक करके इसे
टेन पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे जिसके लिए after sales service बहुत इंपॉर्टेंट है।
Number one, long term support. देखिए, जब भी हम लोग कोई भी कार लेते हैं तो कार को regular maintenance, repair, parts replacement, ऐसे बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो अगर आपकी गाड़ी के लिए reliable after sale service available है तो आपको ऐसे चीज़ों में परेशानी उठानी नहीं पड़ती है। Number two, warranty. आज के दिन में हम लोग जब कोई भी कार लेते हैं तो minimum three years warranty period के साथ आते हैं। ऑन टॉप ऑफ that आप वारंटी एक्सटेंड भी करा सकते हैं चार साल, पाँच साल, इससे भी ज़्यादा। तो अगर आपके एरिया में अच्छा after sales service available नहीं है और ऑथराइज्ड सर्विस पार्टनर नहीं है तो मैन्युफैक्चरिंग वारंटी होने के बावजूद आपकी जो कार की ओनरशिप एक्सपीरियंस है वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि आपको एक अच्छा सर्विस एडवाइजर का सपोर्ट नहीं मिलेगा when you really need it. Number three, cost saving. जब भी आपको जेन्युइन पार्ट्स अवेलेबल हो जाती है इजीली तो आपका जो ओवरऑल कॉस्ट है वो भी सेव हो जाती है। अगर आपके एरिया में जेन्युइन पार्ट्स अवेलेबल नहीं होता है, अगर आपको बाहर से मंगाना पड़ता है या तो आपको ट्रेवल करना पड़ता है कोई पार्ट्स लाने के लिए, या तो बहुत देर आपको वेट करना पड़ता है, तो ये बहुत सारे फैक्टर्स होता है, ओवरऑल ओनरशिप कॉस्ट है उसको बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर देता है। तो इसलिए good after sale service can decrease the cost of ownership. Vehicle performance, again हमने जो भी रिपेयर के बारे में बात किया है, मेंटेनेंस के बारे में बात किया है, वारंटी के बारे में बात किया है, ये सारी चीज़ कंट्रीब्यूट करती है एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर, वो है vehicle performance. Regular on time maintenance, regular servicing can optimize the vehicle performance, optimize the fuel efficiency and safety as well.
Number five, resale value.
अभी कोई भी अगर गाड़ी वेल मेंटेन है, रेगुलर सर्विसिंग कराया हुआ है, तो उस गाड़ी का रीसेल वैल्यू भी बहुत अच्छी होती है, जो हमको सबको पता ही है। तो अगर after sales service अच्छा नहीं है, आपका गाड़ी वेल मेंटेन नहीं है, आप रेगुलर सर्विसिंग कराने के लिए चैलेंजेस फेस कर रहे हो, आपने रेगुलर सर्विसिंग करा नहीं पाए, तो उस केस में आपके गाड़ी की जो रीसेल वैल्यू है वो भी कम हो सकती है। कन्वीनियंस, नियर बाई जो भी डीलरशिप होते हैं या तो ऑथराइज सर्विस सेंटर्स होते हैं, रीचेबिलिटी एक बहुत बड़ा कन्वीनियंट फैक्टर है। अगर इजीली रीचेबल है वो लोग, अगर आपके गाड़ी के pick and drop service available है, आप कोई भी इमरजेंसी में फंस गए, आपको इमीडिएट सर्विस मिल जाती है, ऑनलाइन बुकिंग या तो कोई भी अगर आपकी शिकायत हो आप इजीली कन्वे कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ जो है अगर इजीली अवेलेबल होती है तो आपकी जो कार ओनरशिप एक्सपीरियंस है बहुत कन्वीनियंट हो जाती है।
Number seven trust and reliability.
Again ये सारी चीज़ कंट्रीब्यूट करती है ट्रस्ट एंड रिलायबिलिटी फैक्टर पे, क्योंकि आपके जो ओनरशिप एक्सपीरियंस अच्छा हो तो, तो आपकी एक ट्रस्ट बिल्ड होती है उस ब्रांड के ऊपर और रिलायबिलिटी बिल्ड होती है। तो इसलिए अच्छा after sale service brand, dealership और कस्टमर के बीच में एक ट्रस्ट फैक्टर को जगाती है।
Number eight emergency assistance.
After sale service नहीं होगा तो आपको इमरजेंसी असिस्टेंस ऑफकोर्स नहीं मिलेगी, आपको ट्वेंटी फोर बाई सेवन सर्विस नहीं मिलेगी। आप अगर कोई पे लॉन्ग ड्राइव में जा रहे हो या तो कोई भी गाड़ी में कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए, आपको तुरंत कुछ भी सपोर्ट मिलना है तो आपको नहीं मिलेगी। तो इसलिए after sale service important है।
Number nine technical expertise.
कभी कभी क्या होता है ना कि गाड़ी में छोटी मोटी प्रॉब्लम आ जाती है जिसके लिए गाड़ी बहुत ज़्यादा दिन एक्चुअली आपको गैरेज में रखने का ज़रूरत है नहीं। अगर टेक्निकल एक्सपर्टाइज हो, आपके जो नियरेस्ट सर्विस सेंटर है उनके इंजीनियर्स के पास अगर टेक्निकल एक्सपर्टाइज हो, आपके कोई भी प्रॉब्लम बहुत ईजिली बहुत कम टाइम में रिजॉल्व कर सकते हैं। अगर वो चीज़ नहीं है, अगर आपके नियर बाई एरिया में जो भी ऑथराइज डीलरशिप है उनके पास अच्छे टेक्नीशियंस नहीं होते, तो आपको छोटी छोटी चीज़ों के लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है।
Number ten compliance.
Regulatory और सेफ्टी स्टैंडर्ड्स को कंप्लाइंट करने के लिए अच्छा after sale service बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि रेगुलर मेंटेनेंस नहीं होगी गाड़ी के, अगर रेगुलर प्रॉपर चेकअप नहीं होगा तो सेफ्टी स्टैंडर्ड्स जो है और जो रेगुलेटरी स्टैंडर्ड्स है उसको काफ़ी टाइम हो सकता है कि आपकी गाड़ी मीट नहीं कर रही है। तो दोस्तों after sales service क्यों इंपॉर्टेंट है हमने तो डिस्कस कर लिया। अभी ये भी डिस्कस कर लेते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा एक पार्टिकुलर गाड़ी लेने के पहले वो जो ब्रांड है, वो जो डीलरशिप है, उनकी after sales service अच्छा है कि नहीं। तो मेनली पांच इवेल्युएशन पॉइंट्स के बारे में बात कर सकते हैं एक एक करके। फर्स्ट हो गया service network and availability, second warranty and maintenance costs, third response time and emergency assistant, fourth customer reviews and ratings, fifth manufacturers reputation and commitment to the service. तो ये पांचों फैक्टर को अगर आप इवेल्युएट कर लेंगे, आप जहाँ पे रहते हैं उस जगह को कंसीडर करके, आप जो ब्रांड के गाड़ी लेना चाहते हैं उस ब्रांड के सारे फैक्टर्स को कंसीडर करके, तो आपको इजीली पता चल जाएगा आप जो गाड़ी लेना चाहते हैं उसके after sale service कैसे होगा। तो दोस्तों मैं तो यही बोलूँगा, आप गाड़ी के जैसे फीचर्स देखते हैं, कंफर्ट्स देखते हैं, गाड़ी की इंजन परफॉर्मेंस देखते हैं, गाड़ी की रिलायबिलिटी देखते हैं, उसके साथ आप after sales service भी देखिए। अगर एक अच्छा after sales service मिलता है आपको गाड़ी लेने के बाद, तो आपका जो ओनरशिप एक्सपीरियंस होता है लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा रहता है और आप और आपके जो फैमिली मेम्बर्स है कभी भी गाड़ी को लेकर फ्रस्ट्रेटेड नहीं होंगे। I hope कि वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.